Hello and welcome to Synopsis IAS, my name is Krishna. इस लेक्चर में हम बात करेंगे सेवनटीन्थ से लेकर ट्वेंटियथ ऑफ जनवरी 2020, चार दिन के जो Current Affairs हैं हिंदू और Indian Express में, उनकी बात करेंगे। ये जो नोट्स हैं, कोर्स फ्री है और नोट्स आप Synopsis IAS dot in website पर जाकर ज्वाइन कर सकते हो, देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए आपको ये स्पेशल कोर्सेज में जाना होगा। बाकी जो कोर्स लिस्ट है सिनॉप्सिस की वो यहाँ पर दी हुई है। लास्ट कुछ डेज से थोड़ा सा मिसमैच था डेज़ में, तो that I am working और दो से तीन दिन में ये वाला पार्ट I will do, ठीक है। ट्वेल्व टू सिक्सटीन एक वीडियो में ये भी आ जाएगा। तो एम इसका डेली Current Affairs, ठीक है, इसका नाम है, बट एम ऑब्जेक्टिव इसका डेली डेली का नहीं है, मंथली आपको एक कंटेंट प्रोवाइड करना है। तो देखते हैं, not even monthly, सालाना आपके पास Current Affairs होने चाहिए एग्जाम में जाने से पहले। तो देखते हैं पहली न्यूज़ क्या है। हिंदू में साइंस टेक में जो संडे को आता है, सेवनटीन्थ को आया होगा, ग्लूकोज की वजह से ट्यूमर, जो ट्यूमर सेल्स होती हैं वो कैसे कैंसर में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो कैंसर मेटाबॉलिज्म जब एक्सप्लेन किया जाता है तो ये बताया जाता है कि जो ट्यूमर सेल्स हैं those are addicted to glucose. जैसे ही ये ग्लूकोज इन सेल्स में जाता है, ट्यूमर सेल्स में, तो ये फटाफट वहाँ पर फीड होकर मल्टीप्लाई होता है, ग्रो होता है। तो अल्टीमेटली सपोज ट्यूमर सेल ये है तो ग्लूकोज इसमें ऐड होगा तो ये फूलता जाता है, it increase, ठीक है, इंक्रीजेज। नॉर्मल सेल क्या होती है, इस ग्लूकोज को अपना साइज़ इंक्रीज़ नहीं करती है, उसके बदले एनर्जी बनाती है, ठीक। दो ही चीज़ें बन सकती हैं, मास या फिर एनर्जी। दुनिया में दो ही फॉर्म में एनर्जी पाई जा सकती है, E equal to M C square इस चीज़ को प्रूव करता है। तो इससे क्या होता है कि आप या तो मास बना सकते थे या आप एनर्जी बना सकते थे, ठीक है। मास बन गया तो कैंसर बन गया, एनर्जी बन गई तो नॉर्मल आपकी बॉडी फंक्शनिंग हो रही है, ठीक। तो इस रीप्रोग्रामिंग की वजह से नॉर्मल आपका एनर्जी बननी थी, एनर्जी के बदले मास बनने लगा, तो रीप्रोग्रामिंग ऑफ ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म होने लगा। उसकी वजह से जो दवाएँ भी दी जाती हैं कैंसर ट्रीटमेंट में हेल्पफुल नहीं होती, फाइन। तो ये पहली न्यूज़ थी जो साइंस एंड टेक पेज पर, बाकी साइंस टेक में कुछ आ, आ, काम की न्यूज़ नहीं है। फिर एक आर्टिकल था, रेयरली कभी कोई बंदा अच्छा लिख देता है आर्टिकल एडिटोरियल में, तो ये एक ऐसा आर्टिकल है कि आप इंडिया में माइनिंग कर रहे हो, इसका मतलब आप फैमिली का गोल्ड बेच दे रहे हो। क्या है ये कहानी पूरी? फैमिली के गोल्ड से इनका मतलब है इनहेरिटेड प्रॉपर्टी, ठीक है। तो एथिकल इश्यूज इन माइनिंग, इसको जी एस फोर से ज़्यादा कोई वैल्यू मैं तो नहीं दूंगा टॉपिक को। इंडिया की जो नेशनल मिनरल पॉलिसी है 2019 की, वो ये कहती है जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं इंडिया में वो एक शेयर्ड इनहेरिटेंस है, हमारी ह्यूमैनिटी की शेयर्ड इनहेरिटेंस है, जहां स्टेट सिर्फ एक ट्रस्टी का रोल प्ले करता है on behalf of people. State जनता का ट्रस्टी है। तो स्टेट का काम क्या है, इंश्योर करना ताकि फर्दर जनरेशन बेनिफिट ऑफ इस इनहेरिटेंस का बेनिफिट उठा पाएँ।
तो ट्रस्टी का मतलब क्या होता है? ट्रस्ट आपने सुने होंगे बहुत सारे। What is the meaning of trustee? Trustee का पहला ऑब्जेक्टिव होता है कि उसके जो पैसे आ रहे हैं उसको आपको मेंटेन करना है दूसरों के बिहाफ पर। सपोज़ मैं कहूँ कि इस टाइम पे जी ओ आई आपकी प्रोटेक्शन कर के लिए ट्रस्टी है, तो आप उसको प्रोटेक्शन सिक्योरिटी के लिए जो भी पैसे दोगे तो गवर्नमेंट उस पैसे को मैनेज करेगी। कहाँ करेगी मैनेज? सिक्योरिटी फोर्सेस पर खर्च करेगी। या नॉर्मल आपने कहा ये पैसा मेरे पास रख लो, ट्रस्ट बना दिया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपकी ट्रस्टी है, उसे खर्च नहीं कर सकते हो, बेच नहीं सकते हो। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या कहा कि हम तो बेच ले रहे हैं, ऑयल भी बेच ले रहे हैं, गैस मिनरल सब कुछ बेच ले रहे हैं। तो इसका मतलब क्या किया, जो आपको पैसा संभालने के लिए दिया गया था, मेंटेन करना था, वो आपने बेच दिया, ठीक है। गवर्नमेंट इसे ट्रस्टी, मतलब ट्रस्टी होना चाहिए था गवर्नमेंट को, वो ये कहते हैं कि भैया ये तो हमारा रेवेन्यू है, इनकम है। तो ये एक एथिकल इशू इन माइनिंग है, तभी इन्होंने कहा कि फैमिली गोल्ड की तरह। ऐसे कभी कभार साल दर साल एक आधा आर्टिकल कोई आ जाता है हिंदू में। एक आर्टिकल ऐसे था, वो मैं आपको और बताऊँ, आप पॉलिटिक्स को लेकर लड़ते रहते तो दो मेजर पार्टी हैं, इनफैक्ट दिल्ली में ए है और बी और सी है, ए बी सी तीन टाइप पार्टी हुई। तो वहाँ ये बताया गया था, पहले ये पार्टी लार्जेस्ट पार्टी थी, फिर अब ये पार्टी लार्जेस्ट पार्टी हो गई। तो किसी ने ये कहा कि ये पार्टी भी करप्ट है, वो पार्टी भी करप्ट है। तो वो आर्टिकल बहुत अच्छा था, मतलब चार पाँच साल पहले आया हुआ था। उस आर्टिकल की एक ही बात थी कि अगर ये लार्जेस्ट पार्टीज़ हैं कंट्रीज़ की, तो ये मास बेस्ड पार्टीज़ हैं, ठीक है, और मासेज आर ऑलवेज करप्ट, ठीक, man by nature is dishonest, ये चीज़ कही है, ठीक है। नॉर्मल इन जनरल हम जी एस फोर में पढ़ते हैं, जब मास ही करप्ट है और मास बेस्ड पार्टी है और लार्जेस्ट मास बेस्ड पार्टी है तो कैसे ऑनेस्ट हो सकती है? तो fundamentally all parties are same, ठीक है, तो ठीक है, फाइन। तो इसी तरह के कुछ आर्टिकल की एक आधी लाइन याद रह जाती है, अदरवाइज आर्टिकल तो हिंदू में एडिटोरियल के नाम पर कचरा ही आते हैं। फिर एक ओपन स्काईज ट्रीटी, इसको हेलसिंकी एग्रीमेंट या फिनलैंड एग्रीमेंट 1992 का कहा जाता है। Indian Express में इसकी एक न्यूज़ आई कि अब पहले तो यूएसए ने छोड़ दिया था, ठीक है, पिछले साल अब रशिया भी छोड़ दे रहा है। तो क्यों छोड़ दे रहा है? ओपन स्काईज ट्रीटी का मतलब क्या है? ये इसके मेंबर्स हैं, अब इसमें से रेड वाले जिन्होंने छोड़ दिया, रशिया भी छोड़ देगा, ठीक। तो ये सारी कहानी है कोल्ड वॉर के टाइम की। जब कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था तो यूएस के प्रेसिडेंट थे, वर्ल्ड हिस्ट्री में आप इनके नाम पढ़ोगे, ठीक है, आइजनहावर के नाम पढ़ोगे, तो जेनेवा कॉन्फ्रेंस हुई 1995 में। इन्होंने सोवियत रशिया के जो उस टाइम पर हेड हुआ करते थे, उनको एक doctrine the, the doctrine of mutual aerial observation. हम एरियल ऑब्जर्वेशन करेंगे म्यूचुअली, आप हमारा करो हम आपका करते हैं, ठीक है। UAV, unarmed aerial surveillance flight, मतलब क्या होगा, सीधी सी बात है, अगर यूएसए और रशिया दोनों इस कंट्री के पार्ट हैं तो ये अपना एक ड्रोन इनके यहाँ भेज सकता है, रशिया से पूछ के ऑब्वियसली। रशिया और ये ये कंट्री और ये इसके पार्ट है तो ये यहाँ ड्रोन भेज सकते हैं, यहाँ ड्रोन भेज सकते हैं, ये मतलब ले दे के कहानी ये थी, ठीक है। तो ट्रीटी बाद में साइन हुई 1992 में, मतलब 89 में तो ये सोवियत यूनियन का डिस्ट्रक्शन हो गया था, फिर 1992 में ये ट्रीटी आई। ये ट्रीटी आई थी नाटो मेंबर और जो पहले के वर्साव पैक्ट के कंट्रीज़ थे। तो ये हम लोग मोस्टली वर्साव पैक्ट क्या है, नाटो पैक्ट क्या है, ये सब वर्ल्ड हिस्ट्री की इंटरेस्टिंग कहानियाँ हैं, ठीक। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था ओपन स्काई ट्रीटी का? कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करनी थी to reduce chances of accidental war. एक मेंबर स्टेट दूसरे स्टेट पर स्पाइंग कर सकता था विद इट्स कॉन्सेंट। प्री के लिए क्या याद रखोगे? ये वाली, ये वाला फैक्ट याद रखोगे, ये याद रखोगे, ये याद रख सकते हो, और बाकी इसका नाम की हेलसिंकी एग्रीमेंट है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। मेंस के लिए हो सकता है आप इनको यूज़ कर लो। तो ये न्यूज़ है कि रशिया ने कहा हम भी छोड़ रहे हैं, यूएसए ने तो पहले ही छोड़ दिया था, ठीक है। तो ये Indian Express की न्यूज़ थी। देन जया जेटली कमेटी एक बनाई गई, ठीक है, टास्क फोर्स ऑन मैरिज, इन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की। तो अभी पता नहीं है कि क्या है रिपोर्ट में, आएगा जब आएगा, लेकिन जया जेटली कमेटी है, टास्क फोर्स ऑन मैरिज है। जेंडर न्यूट्रलिटी लाएंगे। रीज़न क्या है कि अर्ली प्रेगनेंसी हो जाती है, अब शादियां हो गई तो जल्दी बच्चे भी होंगे, ठीक है, तो फिर उसकी वजह से काफ़ी हेल्थ इश्यूज़ आते हैं, तो उस वजह से ये कमेटी बनाई गई थी। प्राइम मिनिस्टर ने अपने इंडिपेंडेंस डे स्पीच में ये बात कही। ये इतनी बड़ी लाइन कभी भी UPSC Prelims में तो नहीं पूछेगा, लेकिन ये ऐसे वैसे में कहीं अगर आपको अननेसेसरी बड़ा करना है तो ये चीज़ें लिख सकते हो, ठीक है। तो उन्होंने ये कहा था कि राइट एज ऑफ मैरिज होना, right to age of marriage या राइट एज ऑफ मैरिज होना चाहिए वुमेन का। अगर मेल की जेंडर न्यूट्रलिटी क्या है, मेल की 21 है, फीमेल की 18 है, मतलब ऐसा क्या हो गया, ठीक। तो अब इसमें क्या हुआ कि वुमेन राइट एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने कहा नहीं नहीं गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं करो, अगर आप 18 से 21 कर दोगे वुमेन की भी तो उनके घर वाले ही एक तरह से उनको कैद कर लेंगे, बंदी बना लेंगे, ठीक है। Such a move may be use to, ये क्या जो भी लिखा हो इसकी मीनिंग होती है बंदी बनाना, इनकार्सेरेट, ठीक है, मैरिंग विदाउट पेरेंट कंसेंट, ठीक, मतलब शादी होगी पेरेंट के कंसेंट के बिना ही ये चीज़ें होने लगेंगी तो उनको बंदी बना लिया जाएगा, ठीक है। अब ये वो टर्म्स हैं जो आपको इनफैक्ट इन जनरल हमें नहीं आती, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं इनको याद करना, मेंस में ऐसे में ये सब फेंकना नहीं होता, इंग्लिश लिटरेचर का एग्ज़ाम नहीं है, ठीक। तो बैकग्राउंड क्या है इस पूरी कहानी का, जो बैकग्राउंड ये 21 और 18 आया कहाँ से, हिंदू मैरिज एक्ट है 1995 का। अगर आप कमेंट सेक्शन में बता सको कि कौन कौन से जो रिलीजन है वो हिंदू मैरिज एक्ट में कवर्ड होते हैं, ठीक है, तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो। सेक्शन 5 थर्ड प्री में नहीं पूछेगा, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से चाहो तो रख सकते हो, ठीक है। Minimum age of marriage 21 और 18 है रेस्पेक्टिवली, आपको पता है। इंडिया में एक चीज़ है, चाइल्ड मैरिज को लेकर हम इतना बवाल मचाते हैं, by law this is not illegal, ठीक है, मतलब बच्चों की शादियाँ आप कर सकते हो, लेकिन क्या होगा कि ये शादियाँ अगर उस शादी में कोई माइनर है, सपोज 17 ईयर्स की लड़की है या 12 साल का लड़का है, तो अगर रिक्वेस्ट करे पुलिस को जाकर तो फिर वो नल एंड वॉइड डिक्लेयर की जा सकती है, ठीक। इस्लाम में क्या है, पर्सनल लॉ चलते हैं, ये वाले लॉ नहीं चलते, ठीक है। ये पूरा जो आर्टिकल 44 है, कमेंट सेक्शन में अगर आप बताना चाहो तो यही बता सकते हो क्या है, ठीक। पूरी कहानी यही है कि सब बराबर होने चाहिए, रिलीजन में भी सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो इस्लाम क्या कहता है, मैरिज ऑफ अ माइनर, जिसने प्यूबर्टी अटेन कर ली हो वो शादी कर सकता है, ठीक। अब एक और कॉन्सेप्ट आता है, एक होती है एज ऑफ मैरिज, शादी करने की एज, एक होती है age of majority. Age of majority मतलब एक होते हैं माइनर, हम कहते हैं ना माइनर चाइल्ड। माइनर चाइल्ड का मतलब होता है 18 से छोटा। जैसे ही आप बड़े होते हो आप मेजर कहलाने लगते हो। मेजोरिटी एज जो है दैट इज़ जेंडर न्यूट्रल। तो एज ऑफ मेजोरिटी आप तब अटेन करते हो जब 18 साल के हो जाते हो। इंडियन मेजोरिटी एक्ट ऑफ 1875 इसके अकॉर्डिंग ये है, ठीक। तो ये सारा बैकग्राउंड है, राइट। तो ठीक है, कहानी चलती रहेगी। फिर पी ए आर ए, जब 2017 का इकोनॉमिक सर्वे आया था तो सर्वे ने बहुत अच्छा एक चैप्टर दिया था, पूरा 10-11 चैप्टर में से एक बैड बैंक के ऊपर चैप्टर दिया था कि public sector asset rehabilitation agency, bad bank, ठीक है, वही था कि मतलब आप ये मतलब बैंक के कबाड़ी वाले हैं कि बैंक का सामान खरीद लेंगे, ठीक है, बेच दिया, कोई बैंक डूब गया, कुछ हो गया। तो N P A of high values from Indian bank, suppose किसी बैंक का non performing asset suppose 10% हो गया, तो बैंक वाले कहेंगे हमारे ये 10% खरीद लो, हमें आप 7% दे देना, बाकी 3% ले लो। तो ये पारा वाले क्या करेंगे, कुंडे लेके फिर पहुंच जाएंगे और पूरे नॉन परफॉर्मिंग को परफॉर्मिंग एसेट बनाएंगे। तो ये सारी कहानी थी, लेकिन ये सब चल नहीं पा रही है। के वी कामत कमेटी बनाई गई थी इसी चीज़ के लिए, ठीक है। मेन एम क्या था, restructuring of loans impacted by COVID nineteen pandemic. तो इन्होंने भी कुछ कुछ कहा कि हाँ ये सारी जो, अ, कंपनीज़ हैं ये सब स्ट्रेस में है, ठीक है। तो मेन क्या याद रखोगे, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक इसके टाइम पर, sorry not this, restructuring of loan के लिए कामत कमेटी है, ठीक। देन इसके बाद शैलजा चंद्रा कमेटी, तो यमुना मॉनिटरिंग के लिए कमेटी थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा भैया रिपोर्ट लाओ, कहाँ गुपका के बैठे हो। देन अगला जो एक केस है जो हर साल न्यूज़ में रहता है, मेंस का टॉपिक होता है, अ, रिजर्वेशन इन प्रमोशन, तो वहाँ ये यूज़ किया जाता है Prelims के लिए। क्या है, इस दिन साल में 50 बार ऐसी न्यूज़ आती है, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कह दिया वैसा कह दिया। तो 2006 में एक केस हुआ था, ठीक है। आपको ये पता होगा कि, अ, जनरली जो रिजर्वेशन होता है 27%, 15%, 7.5% शायद ऐसे ही कुछ है, ठीक है। तो ये प्रमोशन में वैलिड नहीं है, ठीक है। सॉरी, ओबीसी में क्रीमी और नॉन क्रीमी लेयर का फंडा आता है कि अगर आप क्रीमी लेयर से हो, आपकी इनकम एक सर्टेन लेवल से ज़्यादा है, मतलब आप मान लिया गया कि आप अमीर हो, तो फिर आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि क्रीमी लेयर का ये प्रिंसिपल रिक्रूटमेंट में तो नहीं, लेकिन प्रमोशन में लगेगा, ठीक। कोर्ट ने साथ में ये कहा था आर्टिकल 16 का जो फोर ए है, ये आपको पता होना चाहिए मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। र-, अ, एक ये वाला आर्टिकल और एक आर्टिकल 335, दो कमेंट सेक्शन में बताना चाहो तो बता सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये वाला जो केस था इसकी वैलिडिटी अपहेल्ड फिर से की, कहा कि ये एक इनेबलिंग प्रोविज़न ही है आर्टिकल सिक्सटीन फोर ए, इसको आप ज़बरदस्ती यूज़ नहीं कर सकते हो। State is not bound to make reservation for S C and S T in promotion. आप स्टेट को बाध्य नहीं कर सकते हो कि हमें प्रमोशन रिजर्वेशन दो, प्रमोशन प्रमोशन में रिजर्वेशन दो। रिक्रूटमेंट तक इट इज़ फाइन, मतलब एम्प्लॉयमेंट एंड एजुकेशन तक इट इज़ फाइन, प्रमोशन में नहीं होगा, लाइफ टाइम नहीं मिलेगा। और अगर मिलेगा भी, ये नॉट बाउंड के साथ में ये भी है, मिलेगा भी तो भी फिफ्टी परसेंट जो पचास परसेंट का जो अपर लिमिट है वो आप वायलेट नहीं कर सकते, ठीक। तो स्टेट इज़ नॉट बाउंड, लेकिन अगर स्टेट चाहता है तो उसको डेटा मैनेज करना पड़ेगा तीन चीज़ों में। पहला कि उस क्लास की बैकवर्डनेस अभी भी कितनी है, भले ही वो ऊंची पोस्ट में आ गया हो। आपने देखा हो कि दो तीन साल से हम ये डेटा पढ़ते हैं कि हायर पोस्ट में अभी भी ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल के लोग हैं या सेक्रेटरी लेवल के लोग हैं, एससी और एसटी के जो लोग हैं ओनली फोर परसेंट है, ठीक। तो आपको ये देखना पड़ेगा बैकवर्डनेस ऑफ क्लास क्या है, ठीक है। Inadequacy of representation public employment, साथ में आर्टिकल 335 जो कि आप कमेंट सेक्शन में बताने वाले हो, वहाँ के अकॉर्डिंग आपने 335 जॉब से रिलेटेड है, ठीक है। आपने जॉब में इनको रख दिया तो general efficiency of service affect नहीं होगी, ठीक है, तब आप रिजर्वेशन दे दो, राइट। देन इसके बाद एक जो मेनली ये मेंस के लिए टॉपिक है, वैक्सीन डिप्लोमेसी। आपने एक चीज़ पढ़ी होगी कि जो इंडिया है साइंस एंड टेक में हम 30 से 50 से 300 साल पीछे हैं लोगों से, कई साल पीछे। इस बार शायद पहली बार ऐसा हुआ है, साइंटिफिक कम्युनिटी से काफ़ी क्लोजली कनेक्टेड हूँ मैं, कई पहली बार ऐसा हुआ है कि साइंस में यूएसए ने कुछ डेवलप कर लिया, यूके ने कुछ डेवलप कर लिया और इंडिया भीख मांगे नहीं खड़ा है कि भैया वैक्सीन दे दो, हमें वैक्सीन दे दो। ऐसा कुछ नहीं है, हम खुद अपनी वैक्सीन बना रहे हैं। ये बात अलग है कि वैक्सीन इफेक्टिव है नहीं है, लेकिन आज की डेट में हम अपनी वैक्सीन खुद से प्रोड्यूस करने में सक्सेसफुल हैं, कर सकते हैं। और ना सिर्फ हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम दूसरों को दे भी दे रहे हैं, ठीक है। तो मुझे नहीं पता पीएम को कैसा भी कहो, आपके अकॉर्डिंग तानाशाह हो सकते हैं, negative positive whatever, I do not favour any political party, लेकिन जब तक ऊपर से डंडा नहीं होगा ना, इंडिया की जो साइंटिफिक कम्युनिटी कतई निकम्मी है, किसी काम धाम की नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल पहली बार इंडिया ने ऐसा कर दिया, अदरवाइज़ हम 300 साल पहले पीछे होते, इस बार सिर्फ दो या चार दिन पीछे ही रहे, ठीक। इसी तरह जलीकट्टू है, तो ये हर साल कुछ ना कुछ ऐसी न्यूज़ आती है, भैया क्यों खेलते हो जलीकट्टू यार, ठीक है। तो कुछ ना कुछ हो जाता है, 2000 साल पुराना स्पोर्ट है, बुल टेमिंग स्पोर्ट है, ठीक। तमिल हार्वेस्ट फेस्टिवल पोंगल में बहुत लोगों की पोंगल निपट जाती है, ठीक। इंडियन स्टार टॉर्टोइज, अब ये एक आर्टिकल छपा है हिंदू में, तो हिंदू में इंडेंजर्ड लिखा है, ठीक, लेकिन आईयूसीएन की वेबसाइट जो कि ज़्यादा ऑथेंटिक है, आप इसको देखोगे दैट इज़ वल्नरेबल। तो हैबिटेट है इसका जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट पूरे में पाया जाता है, Schedule four of wild life protection act 1972 में इसको प्रोटेक्शन है और साइट्स के अपेंडिक्स टू में इसको प्रोटेक्शन है। इंडिया कह रहा है कि टू से वन में आप ले आओ, तो साइट्स के हम प्रोविज़न पढ़ते हैं कि वन में आपको क्या फ़ायदे हैं, टू में क्या है, तो ये सब चीज़ें हमें पढ़नी होती हैं, ठीक है। थ्रेट व्रेट क्या है ये सब प्री में नहीं पूछेगा, ये सब तो ऑल ऑफ the above मानने होते हैं प्री में, ठीक है। Loss of habitat to agriculture, इनका मतलब जो भी फॉरेस्ट थे उनको काट लिया, और इलीगल हार्वेस्टिंग फॉर ट्रेड, ठीक है, मतलब इनको पैदा किया जा रहा है, हार्वेस्टिंग इनकी करें ट्रेड के लिए, इनको पाल पोस के बड़ा किया जा रहा है। देन कुछ माइग्रेटरी बर्ड्स आ गई पंजाब वेटलैंड में। अब आप एक चीज़ देखो, ऐसे आर्टिकल आते हैं ना हिंदू में, तो इसमें बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड हैं, ये देखो, ये ये सच है सच है, ये फिर यहाँ भी नीचे लिखी है, तो ये सब मत याद किया करो, ठीक है। इतना याद कर लो जो यहाँ फिगर दी हुई है ना, कॉमन ये वाली कॉमन पोचार्ड, ये याद कर लो, ठीक। हरिके वेटलैंड यहाँ मैं आपको पढ़ाऊँगा नहीं क्योंकि रामसर साइट है और रामसर साइट में हम ये पूरी पढ़ते पढ़ते हैं, ठीक है। पहले रामसर साइट ट्वेंटी सिक्स थी, फिर भी ठीक था, लेकिन अब इतनी हो गई है कि I don't think कि Prelims में पूछेगा, बट फिर भी रामसर साइट से कई बार क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो माइग्रेटरी बर्ड्स वहाँ आ रही हैं, जैसे कॉमन पोचार्ड और बाकी इनके जो भाई बहन बंधु हुए हैं, ठीक है। विंटर माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, मोस्टली यही होता है, साइबेरिया रीजन में ठंड बहुत होती है तो यहाँ नीचे चले आते हैं कि चलो भाई घूम घाम के आते हैं, पिकनिक मना आते हैं। सेंट्रल एशियन फ्लाईवे यूज़ करते हैं, तो ये तो नहीं पूछेगा कि कौन सी बर्ड्स कहाँ मिली है, ये कौन से फ्लाईवे को यूज़ करती है जो पंजाब में मिली है। लेकिन फ्लाईवेज क्या होते हैं, फ्लाईवे आप देखोगे ये बहुत सारे पाथ हैं, ठीक। तो ऐसे दुनिया में नाइन फ्लाईवे हैं। फ्लाईवे का मतलब एक फ़्लाइट पाथ है जो कि माइग्रेटरी बर्ड्स यूज़ करती हैं, मतलब इन जनरल अगर वो यहाँ से आती हैं तो एक ऐसा पाथ यूज़ करती हैं, ठीक है। तो ये इस एरिया में कोई भी एक पाथ ये चूज़ कर लेते हैं, ठीक। तो इसे हम कहते हैं फ्लाईवे, और नाइन फ्लाईवेज हैं, तीन इंडियन सब कॉन्टिनेंट से जाते हैं। पहला एक central Asian flyway, not important for prelims at all, बस डेफिनेशन याद कर लेना, ठीक है। बाकी अगर आपको देखना है तो मैंने टिक मार दिया है, बाकी छोड़ देना, एग्जाम में आ जाए क्वेश्चन तो ऐसे घटिया क्वेश्चन नहीं आएंगे। देन गुची और मोरेल मशरूम है दुनिया के सबसे महंगे मशरूम्स में से एक है, जे एंड के में ग्रो होता है तो ठीक है, खा लेना कभी पैसे हो तो। देन लेसे मेजेस्टे, मेजेस्टे मतलब होता है योर हाइनेस, गॉड, ठीक है, किंग। तो लेसे मतलब लेस, मतलब आपने राजा को लेस करके दिखा दिया, insulting the monarch ruler ruler, ठीक है। थाईलैंड में एक वुमेन को 43 इयर्स की जेल हो गई। अब वो वुमेन आई थिंक उसको 87 इयर्स की जेल हुई थी, इनिशियली सेंटेंस्ड 87 इयर्स, ठीक है, लेकिन उसने अपना एक्सेप्ट कर लिया तो उसको 87 के बदले 43 इयर्स की जेल दे दी। उसने क्या किया था कि रॉयल फैमिली का क्रिटिसिज्म कर दिया। तो थाईलैंड में तो बहुत हार्श पनिशमेंट होता है, इंडिया में तो आर्टिकल 19 है, आज़ादी लो आराम से।
देन एक ये सेमेरू वोल्केनो है, जावा इंडोनेशिया में है, रिसेंटली इरप्ट हुआ, हाईएस्ट वोल्केनो इन जावा है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे वोल्केनो जो इन इंडोनेशिया में इरप्ट होते रहते हैं। इस बार आया भी है, मेंस में भी क्वेश्चन आया, Pacific ring of fire I think ऐसा कुछ आया है, ठीक है। डिफिकल्ट फोर, डिफिकल्ट फोर क्या है, इनको अगर आप याद करना चाहो तो मतलब मैंने तो ऐसे याद किया था, रिश्ता, आर I S T A, ठीक है। रशिया, इंडिया, एस मतलब सऊदी अरेबिया और इंडिया, ठीक। रिश्ते में तो ये डिफ़िकल्ट है, ऐसे रट लो, ठीक है। मतलब ये वो कंट्रीज़ हैं जिनमें सिटीजन्स के पास अपने राइट्स के लिए फ़ाइट करने की कोई कैपेसिटी नहीं। तो यूएसए का कोई फालतू सा इंस्टीट्यूट है, उन्होंने क्लासीफाई कर रखा है, ऐसे फंगस टाइप के इंस्टीट्यूट्स को रटने की नीड नहीं होती है। बस ये पता होना चाहिए ऐसा कुछ है बस, ना ये प्री में पूछेगा ना मेन से पूछेगा, कचरे से फालतू चीज़ है ये। देन उइगुर मुस्लिम्स, इनके बारे में आप पढ़ते रहते हो, they are Turkic ethnic group, Xinjiang province of China, वहाँ मिलते हैं। चाइना ने उनको सिर्फ और सिर्फ रीजनल, रीजनल माइनॉरिटी माना है। 55 ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड माइनॉरिटी हैं, एथनिक माइनॉरिटी चाइना की, उससे ज़्यादा कुछ नहीं मानता है चाइना। और ट्रेडिशनली ये होते हैं ओएसिस। ओएसिस क्या होता है? डेजर्ट में जो पानी का एक एरिया है उसको मतलब झील कह लो, तालाब कह लो, that is known as oasis. और वो आपका टकला मकान डेजर्ट, तरीम बेसिन, ऐसा मकान जिसका सर टकला हो गया वो तरीम बेसिन में मिलता है। तो यूके ने कहा कि भैया इनके ह्यूमन राइट्स बहुत वायलेट हो रहे हैं, तो यूएन को एक्सेस दे दो, चाइना कहाँ देने वाला है। So thank you for this precious time. चार दिन के Current Affairs के लिए nineteen minute fifty four second, offline batches already चल रहे हैं, और इफ़ यू आर इंटरेस्टेड तो you can join, you can visit office after twenty fifth, in fact twenty seventh of Jan. तो मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में। और जो ये चीज़ है, I would like to tell you something, जो चीज़ें हैं कि ये गैप क्यों हो जाते हैं Synopsis में या क्यों होते रहते थे। सी Synopsis का अगर आप प्रोफाइल देखो इंस्टीट्यूट का तो यू विल सी कि this is a content based coaching और there are not many faculties, not many people जो उस कंटेंट को अपहोल्ड करते हैं। There is major restructuring going on in Synopsis. बहुत सी फैकल्टीज़ के जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, everything has been cancelled due to quality issues, due to contract copyright violation issues, due to many thing. कोई सिलेबस खत्म नहीं किया, तो इन सबको फिर वी आर गोइंग कि भैया माफ़ करो, और थोड़ा सा टाइम और लगेगा, अराउंड ट्वेंटी सेवन जैसे ही ऑफलाइन ऑफिस होगा थिंग्स विल बी फाइन, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, और अगर लेक्चर अच्छा ख़राब जो भी लगे कमेंट सेक्शन में बता देना।